नमस्कार दोस्तों, मैं हूं एसपी शर्मा, आप देख रहे हैं green garden channel. Green garden channel में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा Adenium Flower plant की pruning Repotting आप लोग कैसे करेंगे। अभी फरवरी मंथ में आप लोग Adenium Flower plant की Repotting pruning कर लीजिए। कौन सी फ्लावर प्लांट की Repotting करना है, कौन सी फ्लावर प्लांट की pruning करना है, कौन सी फ्लावर प्लांट की pruning Repotting नहीं करना है, सब कुछ रहेगा एक ही वीडियो में। सिंडर मीडिया की Repotting pruning और सॉइल मीडिया की Repotting pruning सब कुछ शेयर करेंगे आप लोगों के साथ। सबसे पहले तो मैं बात करूंगा जो फ्लावर प्लांट में फ्रूट लगा है इसका pruning आप नहीं कर सकते। इन केस आपको अगर इससे बीज लेना है तब आपको ये फ्लावर प्लांट की pruning बिल्कुल भी नहीं करना है, लेकिन इसकी आप Repotting ज़रूर करें। ये फ्लावर प्लांट मेरा एक तीन इंच की पॉट में लगा हुआ है और मुझे इसको कम से कम छः से लेके आठ इंच की पॉट में शिफ्ट करना है, तब जाके आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। इसका शीट्स जब पक जाएगा उसके बाद ही मैं इसको pruning कर पाऊँगा, उससे पहले बिल्कुल भी pruning नहीं करेंगे। सॉइल में हो या सिंडर में हो, कोई भी फ्लावर प्लांट है और स्टेम देखिए एक है, एक स्टेम लंबा गया है, इसमें भी एक स्टेम है और इसमें फ्लावर भी नहीं है और साथ में इसमें कोई भी सीड पॉट भी नहीं है, लेकिन पीछे एक फ्लावर प्लांट है, इसमें देखिए फ्लावर है। तो हमको क्या करना है, जिसमें फ्लावर नहीं है इसका तो pruning हमको करना है। सबसे पहले pruning करने के लिए आपको ये पॉट से निकाल लेना है। निकालने के बाद अच्छा से वॉश कर लेंगे और पीछे की जो प्लांट है उसको भी हम देख लेते हैं उसमें क्या-क्या है। ये फ्लावर प्लांट में फ्लावर तो खिला हुआ है, इसकी भी हम pruning कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ से हो सकते हैं इसका फ्रूट लगे। इनकेस अगर इसमें भी फ्रूट लगेंगे तब मैं इसका भी pruning नहीं करूँगा। ये एक छः इंच की पॉट में लगा हुआ है, इसको हम आठ इंच की पॉट में शिफ्ट कर देंगे। आपके पास अगर इतनी छोटे Adenium Flower plant है, देखिए बहुत ही ज़्यादा छोटे हैं और एक ग्राफ्टेड है, डबल वैरायटी की है। ये देखिए ऐसे अगर फ्लावर प्लांट है तो इसका काइंडली आप pruning ना करें, क्योंकि बहुत ही छोटे हैं, इसका जो ब्रांच है बहुत छोटे हैं। इसमें अभी फ्लावर है, फ्लावर आने दीजिए, लेकिन इसका Repotting करेंगे। इसका Repotting आपको तुरंत करना है, प्लांट को निकाल लेना है, क्योंकि ये एक तीन इंच की पॉट में लगा हुआ है। इन केस आपके फ्लावर प्लांट अगर बड़े पॉट में लगा है तो Repotting भी ना करें।
छोटे पॉट में होंगे तो थोड़ा सा बड़े पॉट में आपको शिफ्ट करना है। ये फ्लावर प्लांट को अभी निकाल लेना है। निकालने के लिए आपको ऐसे करके पलटा देना है और कहीं जाके ऐसे करके आप ठोकर मार देंगे तो आपकी फ्लावर प्लांट निकल के बाहर आ जाएगा। सॉयल से मैंने एक फ्लावर प्लांट निकाल लिए है। देखिए नीचे की देखिए रूट्स जो है बहुत ही अच्छा है। आप इसको वॉश करेंगे। शिंडर मीडिया से ये फ्लावर प्लांट को निकाल लेंगे। इसको भी सेम प्रोसेस में आपको निकालना है। ऐसे करके आप पलटा देंगे और इसके बाद कहीं जाके आप अगर ठोकर मार देंगे तब ये फ्लावर प्लांट निकल के बाहर आ जाएगा। दोनों प्लांट की एज बिल्कुल सेम है, एक साथ मैंने लगाया था दोनों प्लांट। देखिए इसका जो रूट्स है नीचे की, देखिए कितनी ज़्यादा रूट्स है, बहुत ज़्यादा रूट्स हुआ है। ये शिंडर मीडिया में है और ये सॉइल मीडिया में था। इसका देखिए मोटे मोटे रूट्स हुआ है और कुछ रेशेदार रूट्स जो है वो बहुत ही कम है। इसमें रेशेदार रूट्स बहुत ज़्यादा है और मोटे रूट्स भी है, बहुत ज़्यादा है। चलिए अब हमको वॉश करना है। हमने एक बकेट में कुछ वाटर ले लिए है, आप लोग देख पा रहे हैं। अब Adenium Flower plant को ये वाटर में हम कुछ देर के लिए ऐसे करके रखेंगे। इसका जो रूट जोन है, रूट जोन को डुबो के रखेंगे। फ्लावर प्लांट की रूट वॉश करने का रीज़न ये है, इसकी रूट जोन में कोई फंगस तो नहीं लगा हुआ है, ये हमें देखने को मिल जाएगा और बिल्कुल अच्छा से साफ़ सफाई होने के बाद ही वो हमें समझ में आता है। दूसरी बात, कुछ जो रूट्स है इसका रूट्स pruning भी हमको करना है, तो कितनी रूट्स pruning करेंगे वो भी हमें पता चल जाएगा। 10 मिनट के लिए ऐसे ही रखेंगे, इसके बाद हम वॉश कर लेंगे। आप भी अच्छा से वॉश कर लीजिएगा और नहीं तो टैप के नीचे रखकर भी आप वॉश कर सकते हैं। दोनों फ्लावर प्लांट को देखिए निकाल कर वॉश कर लिए हैं, पानी से अच्छा से वॉश हो चुके हैं और ये फ्लावर प्लांट की रूट जोन में कोई भी बीमारी नहीं है, यानी कि कोई भी रूट रॉट नहीं हुआ है। देखिए बहुत ही अच्छा रूट्स है। अभी क्या करना है, हमको pruning करना है। pruning करने के लिए ऊपर की भी pruning करेंगे और नीचे की भी pruning करेंगे। ये जितनी भी रेशेदार रूट्स देख रहा है पूरे रूट्स को हमको अलग कर देना है।
आप हो तो एक ब्लेड ले लीजिए और नहीं तो कोई ऐसा टाइप की टूल्स ले लीजिए। और ये जो रेशेदार रूट्स है, ये सब रूट्स को हमको कट कर देना है, क्योंकि ये रेशेदार रूट्स हमको नहीं रखना। और यहाँ तक मिट्टी के नीचे थे, अभी थोड़ा सा ऊपर करेंगे, यहाँ तक रखेंगे, ताकि ये देखिए, ये जो वाइट है, वाइट पोर्शन मिट्टी के नीचे था, अभी हम इतना ऊपर कर देंगे, एक से डेढ़ इंच हम मिट्टी के ऊपर करेंगे। तो धीरे धीरे हमारे जो कॉडेक्स है, कॉडेक्स की साइज़ मोटा होंगे, बड़े होंगे और अच्छा होगा। आराम से आपको ये रेशेदार रूट्स को काट करना है। ऐसे करके जितनी भी रेशेदार रूट्स होंगे सबको आपको काट कर देना है। हमको ये रूट्स को भी काट करना है, क्योंकि ये कॉडेक्स की बहुत ज़्यादा ऊपर से आए हुए हैं, तो इसको भी हम काट कर देंगे। जितने भी ऊपर से रेशेदार रूट्स थे मैंने पूरे काट कर दिए हैं। अभी हमको यहाँ से काट कर देना है। देखिए यहाँ से जितने भी रूट्स होंगे पूरे रूट्स हम यहाँ से काट कर देंगे। ये देखिए हमने नीचे से भी काट कर दिए हैं, रूट pruning हो चुके हैं फ्लावर प्लांट की। सेकेंड प्लांट की भी ऐसे ही करेंगे। अब ऊपर से आपको ब्रांच pruning या स्टेम pruning आपको क्या कैसे करना है, ये देखिए, ये तो एक सिंगल स्टेम का है, शीट से तैयार हुआ है, देशी है। तो आपको जितनी भी हाइट रखना है उतने ऊपर से आप काट कर सकते हो। मैं ऑलमोस्ट चार इंच हाइट रखेंगे, उसके ऊपर से काट लेंगे। ये देखिए ऑलमोस्ट चार इंच इतनी ऊंचाई से हम कट कर देंगे, इतनी ऊंचाई से हम कट कर देंगे। ये देखिए हमने कट कर दिए हैं। अब इसमें fungicide की पेस्ट लगाना है, यहाँ पर लगाएंगे और नीचे जहाँ जहाँ पर कट किए हैं fungicide की पेस्ट लगाना है। चार से लेके सात दिन तक आप शेड में ये फ्लावर प्लांट को रखिएगा, ऐसे ही रखेंगे, एक प्लेट और नहीं तो कागज़ के ऊपर, न्यूज़पेपर के ऊपर, और नहीं तो ऐसे कोई टब लेंगे और पानी नहीं लगाएंगे इसमें, बिल्कुल शेड में जहाँ पर धूप नहीं जाते, आप रूम टेम्परेचर में रखें, अच्छा रिजल्ट मिलेंगे। पाँच से सात दिन बाद आप ये फ्लावर प्लांट को फिर से ग्रो करेंगे।
और पाँच से सात दिन बाद हम मिलेंगे। लेकिन इससे पहले आपके पास जो फ्लावर प्लांट में मल्टीपल ब्रांचेस है उसका जो pruning है, रूट pruning सेम है। देखिए ये फ्लावर प्लांट की भी जो ब्रांचेस है काफ़ी ज़्यादा अच्छा नहीं है, बहुत सारा भी नहीं है। तो ये फ्लावर प्लांट को भी हमको थोड़ी थोड़ी करके कट करना है, बहुत लंबा नहीं रखेंगे। यहाँ से लाइक लेके मान लीजिए दो से ढाई इंच, ये दो इंच हम रखेंगे और यहाँ से कट करेंगे। इसकी भी हमको दो इंच रखना है, फिर कट करना है। और एक ब्रांच है, इसका भी दो इंच रखना है, फिर कट करना है। देखिए मैं अभी आप लोगों को बताता हूँ। मल्टीपल ब्रांच वाले को भी देखिए मैंने कट कर दिए है। ये कट करने से क्या होगा, एक एक ब्रांच में दो दो तीन तीन चार चार ब्रांचेस आएंगे, तब हमारी फ्लावर प्लांट फिर से बुशी बनेगा। अभी आप अगर ऐसे करके फ्लावर देखेंगे, अभी तो हमारी फ्लावर प्लांट में फ्लावर खिल रहा है, तो अभी हमको pruning करना है या नहीं करना है। अभी आप अगर pruning नहीं करेंगे तब आपको अच्छा रिजल्ट नहीं मिलेगा। pruning तो आपको करना ही पड़ेगा। और ये फ्लावर प्लांट को भी अभी fungicide की पेस्ट लगा के हमको रख लेना है शेड में। चलिए इसके बाद हम मिलते हैं पाँच दिन बाद। दोस्तों आज पाँच दिन हो चुके हैं। पाँच दिन बाद देखिए ये जो कॉडेक्स है हल्का हल्का सा सॉफ्ट हो गया, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं हुआ है। आप अगर प्रेस करोगे तो हल्का हल्का सा सॉफ्ट हो चुके हैं। अभी हम इसको Repotting कर सकते हैं। हमने fungicide लगा दिए थे, ये देखिए जहाँ जहाँ पर कट किए थे पूरी जगह पर fungicide लगा दिया था। और ये देखिए कुछ ड्राई भी हो चुके हैं जहाँ पर कट किया था। गलती से ये जगह मैंने छोड़ दिया था, यहाँ पर fungicide नहीं लग पाए थे, लेकिन इधर भी ड्राई हो चुके हैं। इसमें हमने fungicide लगा दिए थे, ये देखिए। अब हमको एक सॉइल मीडिया तैयार कर लेना है। दोनों प्लांट छोटे हैं तो हम अभी सिक्स इंच पॉट में ही ग्रो करेंगे, बड़े पॉट में अभी हम शिफ्ट नहीं करेंगे। दो पॉट ले लिए हैं सिक्स इंच की। देखिए ड्रेनेज होल में मैंने कुछ बड़े बड़े सिंडर के टुकड़े डाल दिए हैं। ऐसे करके आपको भी ड्रेनेज होल कवर कर देना है। मैं इस जगह पर सॉइल बिल्कुल भी नहीं लेंगे, ये सैंड है मेरे पास, 80% सैंड। आप एक बावल से नाप लीजिए। ये देखिए ये जो बावल है, ये बावल से मैंने आठ बावल सैंड लिए हैं, दो बावल कंपोस्ट लिए हैं। ये मेरे पास काउडंग कंपोस्ट है, मैंने काउडंग कंपोस्ट लिया है दो बावल, तो आठ दो दस ये हो चुके हंड्रेड परसेंट। और यहाँ पर हमने दो चम्मच, ये चम्मच से दो चम्मच Bone meal, दो चम्मच Horn meal, दो चम्मच Neem Khali लिए हैं। ये भी हम इसके साथ ऐड करेंगे।
इसके साथ हमको ऐड कर देना है। और ये जो एक मीडिया तैयार होंगे, ये मीडिया एक वेल ड्रेन्ड मीडिया तैयार होंगे। आपके पास बहुत ही अच्छा मीडिया तैयार होगा और आपके एडेनियम फ्लावर प्लांट सालों साल चलेंगे, कभी भी रूट रॉट नहीं होगा। हम अच्छा से मिक्स कर लेते हैं। सॉयल तैयार हो चुके हैं, अच्छा से मिक्स कर लिए हैं। कुछ सॉयल अभी एक पॉट में हमको फिल कर देना है। ऐसे करके कुछ सॉयल हमको फिल करना है। हल्का हाथों से थोड़ा सा प्रेस कर देना है। इसके बाद हमको प्लांट बैठालना है। ये प्लांट सॉयल मीडिया का प्लांट था, तो इसको हम बीचों बीच रखेंगे। ऐसे बीचों बीच मैंने बैठाल दिए हैं। इसके बाद आजू बाजू से कुछ सॉयल हमको फिर से डाल देना है। प्लांट को ध्यान रखिएगा, आपको बिल्कुल सीधा बैठालना है। ये देखिए बिल्कुल सीधा बैठ चुके हैं। फाइनली हमारे फ्लावर प्लांट लग चुके हैं और चारों साइड से हमने ये मीडिया को ऐसे करके प्रेस कर दिए हैं अच्छा से, और हमारे फ्लावर प्लांट बिल्कुल लग चुके हैं। सेकेंड प्लांट हमको शिंडर मीडिया में लगाना है। शिंडर मीडिया में लगाने के लिए शिंडर की रेशियो भी सेम लेना है। बावल से, ये जो बावल है या कोई भी कंटेनर हो, वो कंटेनर से आपको आठ कंटेनर लेना है शिंडर, दो कंटेनर लेना है आपको कंपोस्ट। आपके पास वर्मी कंपोस्ट है, आपके पास काउडंग कंपोस्ट है, आपके पास लिप मोल्ड कंपोस्ट है, कोई भी कंपोस्ट, दो बावल या दो कंटेनर लेंगे। दो चम्मच Bone meal, दो चम्मच Horn meal, दो चम्मच Neem Khali ऐड कर दिया मैंने। ऐसे करके आपको भी करना है। ये देखिए ये बिल्कुल तैयार हो चुके हैं। ये हमारी पॉट है, पॉट में कुछ शिंडर अभी हम फिल कर देंगे। ऐसे करके आपको फिल कर देना है। इसके बाद हल्का हाथों से फैला देना है और प्लांट को ठीक बीचों बीच बैठालना है। ये प्लांट है, इसको ठीक बीचों बीच बैठा लेंगे। इसके बाद फिर से कुछ मीडिया हम डाल देंगे इसमें।
ये हमारी फ्लावर प्लांट बिल्कुल फाइनली लग चुके हैं। प्लांट लगने के बाद चारों साइड से आपको ऐसा करके प्रेस कर देना है ताकि ज़्यादा गैप ना रहे। फाइनली फ्लावर प्लांट लग चुके हैं। इसके बाद हमको वाटरिंग करना है, पानी देना है। आप फर्स्ट टाइम फुल्ली वाटरिंग कर देंगे। फर्स्ट टाइम हम अच्छा से वाटरिंग कर देंगे। ये देखिए ऐसे करके पानी डाल देंगे। आपको अभी fungicide वाली पानी देने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, आप सिर्फ सादा पानी दीजिए, चलेगा, कोई परेशानी नहीं है। ये हमने पानी डाल दिए हैं और ये देखिए नीचे की ड्रेनेज होल से पानी निकल चुके हैं। इतना ही पानी चाहिए है। और ये फ्लावर प्लांट को अभी कुछ समय के लिए सेमी शेड में ही रखना है, यानी कि अर्ली मॉर्निंग में सनलाइट आए और पूरे दिन की सनलाइट ना मिले, छान कर सनलाइट मिले, ऐसे जगह पर प्लेस करेंगे। धीरे धीरे करके इसका ब्रांचेस आना स्टार्ट होगा। उसके बाद इसका जो फीडिंग होगा, फीडिंग मैं आप लोगों को शेयर करूंगा। अभी कोई भी फीडिंग नहीं देना है, कोई fertilizer नहीं देना है। ऐसे करके सेकेंड प्लांट को भी मैं पानी दे दूंगा। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया है और अगर पसंद आता है तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब जरूर कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना। आज यही तक है। Thanks for watching.